ये कॉयल जल चुका है। देखिए दोस्तों, ये जो स्टार्टर है उसका जो पुराना कॉयल में जल गया था जो कॉयल, वो कॉयल को काट के निकल चुका हूँ और इसमें पाँच नंबर पीवीसी शीट में लगा दिया हूँ। देखिए किस तरह लगाया मैंने, एक खोल के आपको दिखा दे रहा हूँ। देखिए इस तरह पीवीसी शीट को इसका हिसाब से काट लिया हूँ मैं। काट के दोनों तरफ ऐसे फोल्ड कर दिया हूँ। देखिए फोल्ड करके फिर इस तरफ ऐसी you type type का मोड़ के उसमें डाल दिया हूँ। है देखिए ये दोनों तरफ लॉक हो गया है और निकलने का चांस नहीं है। इस तरह सारे स्लॉट में आप लगा देंगे। ये वाइंडिंग करने से पहले उसका बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है उसको जान लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों ये जो स्टार्टर है ये सोलह स्लॉट का स्टार्टर है। देखिए मैं यहाँ से गिनती करके दिखाता रहा हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। और इसका जो स्टार्टर का साइज उसको देख लेते हैं। ये देखिए
Two point fifty one mm.
inch में करने से zero point ninety nine inch, यानी एक इंच ए, एक एम एम कम है एक इंच का स्टार्टर। और उसका इनर डाई जो अंदर का जो one point seven three inch और उसका एम एम देखने से forty four point zero M M दिखाई दे रहा होगा। देखिए ये। फिर उसका आउटर डाई देखेंगे, देखिए seventy five point zero M M, inch में कन्वर्ट करने से two point ninety five inch, माने तीन इंच से थोड़ा सा कम है। ये उसका साइज है। और उसका गोलाई भी देख लेते हैं।
उसका गोलाई इसमें से टेप से माप लेंगे, साढ़े ग्यारह इंच। देखिए साढ़े ग्यारह इंच उसका गोलाई है। अब ये दोस्तों अट्ठाईस सौ अस्सी आर पी एम में घूमता है और दो सौ तीस वोल्टेज में ए सी में वर्क करता है। और इसके लिए हम ये टू पुल का मोटर है और इसके लिए हम वहाँ चार कॉइल बनाना है, स्टार्टिंग का दो और रनिंग का दो। अब चलते हैं कॉइल बनाने के लिए। ये इसको यहाँ रख लेते हैं। अब कॉइल बनाएंगे। ये दोस्तों हैंड ग्राइंडर है। इसमें दोस्तों एक राउंड, ये हैंडल को एक राउंड घुमाने से ये दस चक्कर बन जाता है। मतलब ये एक राउंड घुमाने से ये दस राउंड बन जाता है। तो उसका पहले दोस्तों उसमें जो वायर हम देंगे उस वायर का मेजरमेंट भी देख लीजिए, किस तरह मेजरमेंट करते हैं। ये उसको साइड में कर लेते हैं। देखिए उसका पीच है दोस्तों क्या एक से छः, एक से आठ, एक से छः, किसी एक स्लॉट से हम उसको ऐसे डाल देते हैं। ये कितना हुआ देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें ये हो गया, एक राउंड हो गया। ये फिर इस तरफ दोस्तों ये साइज करना है, इसका पीछे तरफ से ऐसी रहना चाहिए। हाँ, इतना सा, ज़्यादा बड़ा भी ना हो, ज़्यादा छोटा भी नहीं होना चाहिए। ये हो गया। फिर इधर से लेकर आना है एक से आठ, ये एक से छः हो गया और ये सात या आठ ऊपर वाला स्लॉट में हम डालेंगे। इस तरह मैं यहाँ जॉइंट कर दिया। फिर उसको निकाल लेंगे, देख लेते हैं उसका मेजरमेंट क्या होता है।
यहाँ से।
पूरा अठारह इंच। देखिए दोस्तों पूरा अठारह इंच हुआ है। और स्टार्टिंग कॉइल इससे हाफ इंच छोटा रखना चाहिए। तो दो कॉइल हम बनाएंगे, रनिंग कॉइल का जो दो कॉइल है अठारह इंच का बनाएंगे और स्टार्टिंग कॉइल साढ़े सत्रह इंच का बनाएंगे, दो कॉइल। ठीक है दोस्तों, हम पहले कॉइल बनाएंगे। ये दोस्तों वही फर्मा से सेट कर लिया हूँ मैं, और उसको थोड़ा टाइट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों उसको भी टेप से माप के देख लेते हैं। भाई पूरा अठारह इंच है, दिख रहा होगा अठारह इंच है। और हम कॉइल बनाएंगे, ये चार सौ अस्सी टर्न देंगे। चार सौ अस्सी टर्न हो गया। उसको धागे से बांध लेंगे। रनिंग का पहला कॉइल हो गया ही, इसमें चार सौ अस्सी टर्न मैंने दे दिया हूँ। और इसको बिना काटे और एक कॉइल बनाना है, वही रनिंग का, वो भी चार सौ अस्सी टर्न दिया जाएगा दोस्तों। ये हो गया चार सौ अस्सी टर्न हो गया। उसको बांध लेते हैं, दोनों तरफ बांध देंगे, अच्छा हुआ। ये हो गया, देखिए ये रनिंग का दो कॉइल बन गया है। फिर हम पैंतालीस चार सौ पचास टर्न हो गया। इसको धागे से हम बांध लेते हैं।
हो गया, ये हो गया दोस्तों। ये स्टार्टिंग कॉइल है और रनिंग कॉइल है, दो दो कॉइल हो गया है। ये रनिंग का है दो कॉइल, ये स्टार्टिंग का दो कॉइल, टोटल दो सौ बत्तीस ग्राम वेट है। देखिए इस तरह पकड़ लीजिए, एक सिरा इधर है और एक सिरा इसमें जुड़ा हुआ है। ऐसी डालिए, ऐसे। पीछे है एक से छः, माने कोई भी स्लॉट में पहले एक कॉइल को डाल दीजिए। ये हो गया। फिर यहाँ से यहाँ से ये एक, उसको एक गिनती करें, एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें डालना पड़ेगा। अभी इसमें डाल दीजिए, बहुत आराम से चले जाएगा। फिर उसको एक स्लॉट पर पेपर लगा दीजिए, ऐसे फोल्ड करके ऐसा लगा दीजिए। ये हो गया। देखिए इस तरफ देखिए, फिर इधर से उसको खींच लीजिए। ये देखिए, अब सिरा को समझिए। ये देखिए, ये पहला सिरा इनर, ये आउटर। इस तरह पकड़ के ऐसा घुमा लीजिए, ऐसा घुमा लीजिए। घुमा के एक से आठ, ये एक से छः हो गया, और उसका ऊपर वाला दो स्लॉट जो है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये इसमें डालना पड़ेगा। बाईं तरफ से मुड़िए, इधर से भी मुड़ मुड़ सकते हैं, लेकिन मैं इस तरफ से मुड़ूंगा और हमेशा इस तरफ से ही मोड़ना पड़ेगा। है हो गया।
इस तरफ भी उसी तरह उसका ऊपर वाला, ये तो इसका ऊपर वाला वही स्लॉट में डालना पड़ेगा दोस्तों। ऐसा you, you type का फुल कर दीजिए, फिर लगा दीजिए। ये हो गया। अब उसको साइज करा दीजिए इस तरह। देखिए मैंने उसको कैसा सेट कर दिया हूँ। देखिए ये बाईं तरफ एक सिरा है, ये पहला सिरा है इनर, ये आउटर। ऐसा पहले एक से छः, एक से छः, फिर एक से आठ, पिच नंबर दो बार एक एक राउंड दिया है। ऐसा डालना पड़ेगा है, ऐसा ये सिरा इधर आना चाहिए। देखिए वही सेम प्रोसेस हम एक से छः, देखिए यहाँ एक छोड़ देते हैं, इधर एक, इधर एक छोड़ देंगे। उसके बाद जो स्लॉट आएगा उसमें डालेंगे, इसी में डाल देंगे। ये एक हो गया। मैं ये कॉइल डालने के बाद फिर समझा दूंगा कनेक्शन कैसा कैसा डाला जाता है, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। ये ये एक से छः, एक एक दो तीन चार पाँच छः, ये वाला छः इसमें डाला जाएगा है, हो गया। फिर यहाँ से खींच लेते हैं, क्योंकि ये कनेक्शन, ये जो सिरा एक तरफ होना चाहिए, पीछे तरफ। फिर उसको वही प्रोसेस से मुड़िए बाईं तरफ से, क्योंकि अगले ये कल बाईं तरफ से मुड़ा था, अभी इस तरफ से मुड़ नहीं सकते, इस तरफ से मुड़ेंगे। पहला कॉइल जिस तरफ मुड़ा है इस तरफ मुड़ेंगे आप। मुड़ के फिर इसका ये ये खंचा और ये खंचा में डालना पड़ेगा दोस्तों। एक से आठ पिच, बस अब उसको साइज करा लेंगे। अब देखिए मैं आपको समझाता हूँ ये कनेक्शन। ये जो पहला इस कॉइल का पहला सिरा ये है, इस कॉइल का आखिर सिरा ये है, और जो ये जो कनेक्शन आया बीच में ये आमने सामने होना चाहिए, समझ गए। अब हम ये रनिंग कॉइल हो गया, अभी स्टार्टिंग कॉइल करेंगे। अरे हम लोग का पीछे है एक से छः, यानी ये बीच में चार, उसका इस तरफ एक, एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसमें आएगा, इसमें आएगा पहला राउंड, दूसरा राउंड इसका ऊपर में ये वाला आएगा और ये वाला आएगा। मैं करके अभी इस तरह डाल दीजिए, एक से छः, ये बीच में चार छोड़ दीजिए इस तरफ, ये डाल दिया। यहाँ से बीच में चार छोड़ेंगे, ये एक हो गया, दो तीन चार पाँच छः, ये इसमें डाल लेंगे। स्लॉट पर, पर देना बहुत ज़रूरी है। अब ये तो हो गया, उसको खींच लेते हैं। इस तरफ मोड़ेंगे, फिर उल्टा इस तरफ मोड़ दिया, फिर एक से आठ, बीच में छः रह जाएगा। ये हो गया। देखिए उसको थोड़ा साइज करके दबा दीजिए। ये स्टार्टिंग का पहला कॉइल इंस्टॉल हो गया है। फिर स्टार्टिंग का दूसरा कॉइल यानी आखिरी कॉइल ये इंस्टॉल करेंगे ऐसा।
इस तरफ है, अभी ये कॉइल इस तरफ देना पड़ेगा ऐसा। एक से छः, पहला एक से छः देना पड़ेगा है। देखिए अभी एक का मतलब ये वाला, देखिए ये तो चार भरा हुआ है, एक दो तीन चार भरा हुआ है। और ये वाला ये एक इधर से गिनेंगे, दिखाई दे रहा होगा, एक दो तीन चार पाँच और ये छः। तो यहाँ से ये वाला और ये वाला में डालना पड़ेगा अभी, समझ गए। ये देखिए इसमें पहले डाल देते हैं, ये हो गया। इसमें भी स्लॉट पेपर पहले लगा देते हैं। अब हो गया। अब हम उसको सेटिंग करेंगे, थोड़ा सेव कर लेंगे। अब हो गया, पूरा साइज हो गया। हम उसको फिर ये ग्रीन शीट काट कर उसका अंदर में दिया जाएगा। ये कॉयल, रनिंग कॉयल और स्टार्टिंग कॉयल के बीच में एक पट्टी इस तरह दिया जाएगा, क्योंकि ये दोनों कॉयल के बीच में दूरी बनाने के लिए एक पेपर दिया जाता है, नहीं तो कॉटन टेप्स से भी सिलाई कर सकते हैं। अब हम उसको सिलाई करेंगे। देखिए इस तरह अपना हिसाब से सिलाई कर सकते हैं दोस्तों। सिलाई थोड़ा अच्छा लगने लगा लगेगा, इसलिए अपने हिसाब से करिए, लेकिन सिलाई होना जरूरी है दोस्तों। देखिए दोस्तों अभी हम कनेक्शन करेंगे।
अभी देखिए ये चार सिरा निकल कर आया है। ये रनिंग कॉइल है, ये भी रनिंग कॉइल है, ये स्टार्टिंग अंदर वाला स्टार्टिंग कॉइल, ये स्टार्टिंग कॉइल। ये दो जो रनिंग कॉइल है वो पहला सिरा ये वाला, यहाँ से पहला सिरा, ये इनर ये आउटर, बा इसको इनर भी बोल सकते हैं, इसको आउटर भी कह सकते हैं। ये आमने सामने होता है। और स्टार्टिंग कॉइल का भी ये एक सिरा, ये एक सिरा, इसको अगर इनर समझेंगे तो उसको आउटर, इसको आउटर, इनर समझेंगे तो उसको आउटर समझेंगे। तो अभी देखिए ये रनिंग कॉइल का है, ये बाहर वाला रनिंग, अंदर वाला स्टार्टिंग। ये रनिंग कॉइल का जो है इसमें हम लाल वायर जॉइंट करेंगे। उसका ये पॉलिश रहता है, थोड़ा छील लेते हैं। अब मेरे पास ये देखिए चार वायर है, काला दो और लाल दो। ये जो रनिंग कॉइल का जो दो सिरा, ये वाला और ये वाला, इसमें हम लाल वाला वायर जॉइंट करेंगे। बचा हुआ तार को काट दीजिए। और उसका ये वाला भी रनिंग कॉइल का एक सिरा है, इसमें भी लाल वायर हम जॉइंट करेंगे। ये हो गया। अब वो स्टार्टिंग कॉइल का जो दो सिरा है उसमें काला वाला वायर हम जॉइंट करेंगे, ये ब्लैक वायर। ये जो पॉलिश रहता है उसको अच्छी तरह से आप जला लीजिए, नहीं तो ऐसे ब्लेड के सहायता से उसको निकाल दीजिए पॉलिश। देखिए ये एक नंबर वाला स्लिप पाइप में चढ़ा दिया था ये। उसके बाद उसको कवर करने के लिए हम ये तीन नंबर वाला वो स्लिप पाइप लगाएंगे, उसको कवर इतना तक।
ये देखिए ये सीरीज बोर्ड है। अभी ये एक कॉइल है लाल वाला, ये लाल वाला है, ये सही है। फिर ये काला वाला, ये काला वाला, ये भी ठीक है। अरे इसमें तो और बॉडी सेट भी नहीं है, देख लेते हैं, बॉडी सेट भी नहीं है, ठीक है। सिलाई हो गया दोनों तरफ। मैं अभी इसमें वार्निश डालता हूँ दोस्तों। वार्निश डालकर सुखा दूंगा धूप में, दो तीन घंटा कड़ी धूप में सुखा दीजिए। अच्छी तरह से वार्निश दे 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 दीजिए बस, ताकि ये कॉइल पूरा मजबूत बन जाएगा। अब उसको धूप में सुखाएंगे, सुखाने के बाद फिर फिटिंग करके दिखाऊंगा दोस्तों।
देखिए दोस्तों, ये मैं वार्निश दे के पूरा धूप में सुखा लिया हूँ। अब फिटिंग करके मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसमें ले लीजिए, ये हो गया। अब उसको डाल दीजिए, हो गया। हम उसको अब देखिए मैं इसमें फिटिंग कर दिया। अभी ये वो किसी एक लाल और एक काला वाला वायर को जॉइंट कर दीजिए, ये कॉमन हो गया है। और ये जो दोनों वायर बच गया है इसमें कैपेसिटर लगा दीजिए।
Two point fifty M F D capacitor है, इसमें जॉइंट करा दीजिए। किसी में भी किसी को जॉइंट कर सकते हैं। ये वाला इसमें, ये वाला इसमें लगा दीजिए। दो वायर तो बचा है, दो वायर में ये कैपेसिटर का दो वायर किसी का भी जॉइंट कर दीजिए। अब एक हम ये कनेक्शन करके दिखा रहा हूँ। पहले सीरीज बोर्ड से टेस्ट करेंगे। पहले ये वायर में जो कॉमन वायर में एक वायर दीजिए और एक ये लाल वाला वायर जो कैपेसिटर का साथ उसमें दीजिए। ये देखिए कितना अच्छे तरह से घूम रहा है। ये देखिए ये लो और ये अप, ये हाई स्पीड, ये स्लो, ये मीडियम, ये लो। देखिए दोस्तों, इस फैन का इस फैन का जो कनेक्शन है मैं आपको इस डायग्राम के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। देखिए ये सोच लीजिए ये मोटर है, ये सोलह स्लॉट है। ये यहाँ से शुरू करेंगे, सोचिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, ये सोलह स्लॉट है। मैं <clears throat> हमारा पीच है क्या ना, ये दो कॉइल होता है, रनिंग का दो कॉइल और स्टार्टिंग का दो कॉइल है। पहले रनिंग का दो कॉइल इंस्टॉल किया गया है। सोचिए यहाँ से शुरू करूँगा मैं, हम लोग यहाँ से शुरू किया था। सोचिए ये रनिंग है लाल वाला, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, इधर से एक से छः, ये एक छः, इधर से आया, थोड़ा आगे बढ़ते हुए ऐसा किया, एक से आठ, ये आ गया। यहाँ शुरू हुआ, इधर एरो कर दिया, इधर ख़त्म हुआ, इधर एरो कर दिया। ये इनर, ये आउटर। उसी तरह इधर भी वही काम है, यहाँ से शुरू, इधर से ऐसे किया, ऐसे आया, समझ गए? ये इनर इनर, ये आउटर आउटर। ये रनिंग का दो कॉइल हो गया। अभी स्टार्टिंग का दो कॉइल करेंगे। एक ब्लैक स्केच में मैं स्टार्टिंग का बना रहा हूँ, इधर से जाएगा एक से छः, एक दो तीन चार पाँच छः, तो इधर से गया, फिर इधर से आया, इसी होते हुए इधर से हो गया। ये इनर ये आउटर। इसी तरह उस तरफ भी ऐसी, ये इनर एक से छः, एक दो तीन चार पाँच छः, कल इधर से आया, इधर से एक राउंड घुमाया, घुमा के ओहो इधर से होते हुए इसका इनर ये, इसका आउटर ये। अब क्या करना है कनेक्शन, देखिए ये ये, ये लाल वाला रनिंग कॉइल इधर से गया ऐसी, ये इनर ये आउटर, ये इनर ये आउटर, ये आउटर आउटर को जॉइंट कर देना है, समझे? ये जो आउटर है ये आउटर को ये आउटर उसको ला के यहाँ जॉइंट कर दीजिए। ये आउटर का आउटर जॉइंट हो गया, उसका भी आउटर को आउटर उठा के जॉइंट कर दीजिए। स्टार्टिंग कॉइल का आउटर को आउटर जॉइंट कर दीजिए। इधर से मैं लेकर आ रहा हूँ, जॉइंट हो गया। अब देखिए बची है, बच गया चार वायर, सब इनर। ये लाल वाला माने ये रनिंग का इनर, ये स्टार्टिंग का इनर, ये रनिंग का इनर, ये स्टार्टिंग का इनर, सब इनर बच गया। अभी दो इनर को कैसे भी कर, कोई भी दो इनर को एक स्टार्टिंग एक रनिंग को जॉइंट करा दीजिए। सोचिए उसको ले लेता हूँ इधर, इसको लाया और ये वाला, ये दोनों को जॉइंट करा दीजिए। ये कॉमन हो गया, ये कॉमन।
और जो बच गया ये एक रनिंग का इनर, एक स्टार्टिंग का इनर, ये दोनों में कैपेसिटर लग जाएगा। सोचिए ये एक कैपेसिटर है, दो वायर निकला है, एक यहाँ से ला के इधर लग जाएगा, एक यहाँ से जाके इधर लग जाएगा। इतना ही काम। ये capacitor two point five M F D का ये हो गया। अब कनेक्शन देना है, जो हम लोग का जो बोर्ड से जो कनेक्शन आता है वो एक दे दीजिए। यहाँ से सोचिए बोर्ड है, तीन पिन है, एक दे दीजिए। ये जो लाल वाला है इसमें कैपेसिटर का साथ और रनिंग का जो है उसी में लगा दीजिए। और ये इसमें आया, इसमें लाके ये कॉमन में लगा दीजिए। ये समझ गए? ये अभी मोटर रनिंग करेगा।